अच्छी खबर उस अवार्ड से जुड़ी हुई जो कि भारतिय शहर को मिला है वर्ल ग्रीन सुटी होने के लिए जी हाँ शायद आप चौक सकते हैं क्योंकि मामला ही कुछ ऐसा है बारत के हाइदरबाद शहर ने दुनिया भर के शहरों के भी जिसमें पारिस, मॉंट्रिया, बोगोटा जैसे कई नामचीन शहर थे इन्हें पचार कर जीता है वाल ग्रीन सुटीज रवार्ड जो कि इंटनाशनल असोसियेशन ओफ हॉटे काच इसके चलते इतना बड़ा सम्मान हाइदरबाद और भारत को मिला है आपको जानकर हैरानी होगी कि हाइदरबाद अकेला ऐसा शहर था भारत में जिसे नॉमिनेट किया गया जिसे चुना गया और तमाम दुनिया के शहरों को पचार कर जब हाइदरबाद ने ये अवार्ड जीता है तो इतना दुपनता है कि हम आपको बताएं और दिखाएं कि हाइदरबाद की क्या को भी उसे इस मुकाम तक ले गई है तो आएए बताते हैं कि कौन से ये 6 काटेगरी थी और किसे एक काटेगरी में हाइदरबाद ने अवार्ड जीता और ओवरॉल सम्मान वर्ल् डीलिम फोर क्लामट चेंज, लिविग ग्रीन फोर है और लिविग ग्रीन फोर किनॉट्वरी और सोचल इंखुज़न एकूनोमिक कवरी और सम्मान की काटेगरी है यहां पर हैदरबाद ने बाज़ी मानी इंखे जी काटेगरी में से और इसके तहट है थाद है और ओर वहाद बड़ा तंगा है ही और यह सर्माल क्यों बिला एकनोमिक रुकवरी और सोच इंगीुजियू तरसल हाइद ने इसके लिए पेश किया आउटर रिंग रोड का इलाका और यहां पर जो हरियाली है यहां पर जो हरत हरम यहां की सरकार ने लाहू किया है वो बाकई देख International Association for Horticulture Producers ने हाइदरबाद की इस आउटर रिंग रोड को देखकर यह समान दिया है तो इस पे कोई अचरज की बात नहीं है यहां की हर्याली वाकई वोल्ड क्लास है वैसे इसके माइन यह है कि इस शेहर में वो मौके यहां के रहने वाले तमाम लोगों के लिए मौजू के लिए एक प्राउड मोमिंट है कि वर्ल्ड ग्रीन सिटी अवर्ड हाइदरबाद शेहर को मिला है और उमीद की जाने चाहिए कि इससे दूसरे शेहर भी प्रभावित होंगे और हाइदरबाद और तेलंदाना इसे और दंभीरता से लेते में से अपने राज्य के दूसर के इससों में भी लागू करेंगे